गुड मॉर्निंग मैं हूँ Ajay Anand. एक नई कहानी सुनने के लिए आपका स्वागत है। इस कहानी का शीर्षक है कछुआ और हंस। यह कहानी पंचतंत्र से ली गई है। कहानी शुरू करते हैं। एक कछुआ था और उसके दो दोस्त थे जो हंस थे। तीनों आपस में घंटों बातें करते थे। हंस पूरी दुनिया के बारे में एक से एक रोचक किस्से सुनाते थे। कछुए को उनकी बातें सुनकर बड़ा मज़ा आता था। बेचारा कछुआ अपने तालाब की सीमित दुनिया से संतुष्ट नहीं था। उसने हंस से कहा, हमको भी उड़ना है, अब पूरा संसार देखना है। हंस ने जवाब दिया हम्म कोनो जुगाड़ करते हैं, आप हमरे दोस्त जो ठहरे। उसके बाद हंस कहीं से एक लंबी लकड़ी ले आए। उस लकड़ी के दोनों सिरों को एक एक हंस ने अपनी चोंच से पकड़ लिया। कछुआ उस लकड़ी को बीच से पकड़कर लटक गया। इस तरह कछुआ हवा में उड़ने लगा। ऊपर से धरती का नज़ारा कमाल का था। जंगल, नदी, पहाड़, गाँव आदि को कछुआ पहली बार देख रहा था। वे एक गाँव के ऊपर से उड़ने लगे। नीचे गाँव वाले बड़े कौतूहल में थे। बच्चे, बूढ़े, जवान सभी चिल्ला रहे थे। वो का है? हंस का बच्चा? अरे नहीं, ये तो कछुआ लगता है। अरे बाप रे, कमाल हो गया। कछुआ अपनी बड़ाई सुनकर फूले नहीं समा रहा था। वह खुशी के मारे चिल्लाना चाहता था। जैसे ही कछुए ने मुँह खोला, धड़ाम से सीधा ज़मीन पर जा गिरा। इस तरह बेचारे कछुए के प्राण पखेरु उड़ गए। कहानी यहीं समाप्त होती है। Thank you.